Hello friends, warm welcome to my channel Khana Zaikedar.
Subscribe कीजिएगा मेरे चैनल खाना जायकेदार को। नए रेसिपीज़ के लिए बेल आइकॉन को प्रेस कीजिएगा। और हाँ, रेसिपी पसंद आती है तो गिव अ थंब क्लिक।
आज की मेरी रेसिपी है आपके लिए a very popular street snacks, वो है chicken kathi roll. Chicken kathi roll बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है फ्रेंड्स। आप इसे घर में भी बहुत आराम से बना सकते हैं और बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ में। इसके लिए आपको चिकन की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी इंग्रेडिएंट्स तो सभी हमारे पास अवेलेबल होते हैं। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने फैमिली और kids को इम्प्रेस कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं chicken kathi roll बनाना। आइए देखते हैं उसके लिए हमने क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। सबसे पहले हमने kathi roll के लिए आटा लगाना है। उसके लिए मैंने दो सौ पचास ग्राम्स maida लिया है, एक टीस्पून नमक लिया है, ये आपके टेस्ट के अनुसार, एक टेबलस्पून oil लिया है। इसमें हम डाल के मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी करके आटा गूंदेंगे। ये मैंने पहले से डो तैयार करके रखा है मैदे का, तो इसको हम साइड में रख लेते हैं। ये आपको दिखाने के लिए मैंने लिया था। आटा हमको मीडियम गूंदना है, ज़्यादा लूज नहीं और ज़्यादा टाइट भी नहीं, पूरी जैसे नहीं, रोटी जैसे ही आटा गूंदना है। इसको हम ढाँक के रख देते हैं। इस रेसिपी में मैं इंग्रेडिएंट्स आपको वन बाय वन नहीं बता पाऊंगी फ्रेंड्स, क्योंकि वीडियो का लेंथ ज़्यादा जा रहा है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। इसको हम सबसे पहले मैरिनेट कर लेते हैं। Marination के लिए ये लिया है मैंने एक बड़ा बाउल, इसमें डालेंगे चिकन के पीसेस और ये सारे पाउडर मसाले एक के बाद एक डाल देते हैं। इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा फूड कलर, ये बिल्कुल आधा पिंच मैंने लिया है। इसको मैरिनेट करके आधे घंटे के लिए रख देते हैं। इसको ढाक देते हैं, रेस्ट करने देते हैं आधे घंटे के लिए। चिकन मैरिनेट हो गया है, अब इसको पकाते हैं। गैस ऑन करते हैं, पैन रख दिया है, डालेंगे तीन टेबलस्पून oil. Oil जैसे ही गर्म होता है, ये मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप करके रखा है। ऑयल गर्म हो गया है, प्याज डालते हैं। प्याज हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब ऐड करते हैं चिकन जो हमने आधे घंटे पहले मैरिनेट करके रखा था।
थोड़ा सा इसमें मैं मिलाऊंगी चाट मसाला मैंने लिया है। इसको मिक्स कर लेते हैं। इसको मीडियम फ्लेम में हम छः से आठ मिनट के लिए भून लेते हैं। इसको बीच बीच में हमको चलाते रहना है ताकि ये जले नहीं। इसको कवर कर देते हैं और स्टर होने देते हैं। चिकन हमारा अच्छे से भून गया है। अब इसमें ऐड करते हैं पानी। ये hundred to hundred fifty M L मैंने पानी लिया है। इसको हम कुक करेंगे दस मिनट के लिए हाई फ्लेम में। लीड कवर कर देते हैं। चिकन हमारा अच्छे से पक गया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून मैं बटर डालूंगी। इसको एक मिनट के लिए स्टर होने देंगे। गैस बंद कर देते हैं फिर, और इसको थोड़ा रूम टेम्परेचर में ठंडा करेंगे। बन गया चिकन हमारा। chicken kathi roll बनाने के लिए ये मैंने थोड़ा सैलेड काट के रखा है। चिकन हमारा नॉर्मल टेम्परेचर में आ गया है, ठंडा हो गया है, यानी कि आटा अच्छा सॉफ्ट हो गया है हमारा। इसका हम बेस पराठा बनाएंगे। ये हम मैदे के ऐसे मीडियम साइज के पेड़े बना लेंगे। ये एक पेड़ा लिया है हमने, सूखे आटे से इसको डस्टिंग करते हुए पराठा बना लेते हैं। हमारा बेस पराठा थोड़ा सॉफ्ट बनना चाहिए, इसके लिए हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। इसको इस तरह से रोल करेंगे।
ऐसे करके फिर से वापस से इसको हम बेल लेंगे। ये हमने बेस चपाती हमारी बेल ली है। ये देखिए साइज में अच्छी बड़ी है और एकदम थिन है। तवा हमारा गरम हो गया है। इसमें जो हमने चपाती बेल के रखी थी इसको हम सेक लेंगे। इसको फ्लिप करेंगे। इसको हमें ज़्यादा नहीं सेकना है, बस हल्के से मार्क्स आ जाए। इसको दोनों साइड से ऑयल भी लगाना है। ये सिक गया है हमारा बेस पराठा। इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसी पैन में हम ऑमलेट बना लेते हैं। ये मैंने एग्स लिए हैं। मैं एक रोल के लिए एक egg यूज़ करूँगी। आप भी अपने रोल्स के क्वांटिटी के हिसाब से एग्स यूज़ कर सकते हैं। अंडे का ऑमलेट बनाने के लिए एक अंडा मैं तोड़ लेती हूँ। एक पिंच सॉल्ट डालते हैं। अंडे को थोड़ा बीट कर लेते हैं। ऑमलेट के लिए थोड़ा सा ग्रीसिंग कर लेंगे। इसको भी हमें दो साइड से नहीं सेकना है, एक ही साइड से सेकना है। साइड में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे ताकि आराम से निकल जाएगा। ये ऑमलेट हमारा बन गया है। इसके ऊपर हम हमारा बेस पराठा रख देते हैं। इसको फ्लिप करते हैं। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। इसी तरह आपको सारे रोल्स बनाने हैं। चलिए हमारा बेस पराठा तो बन गया है। बेस पराठा हमने प्लेट में शिफ्ट कर लिया है। अब इसमें चिकन डालते हैं।
Chicken के pieces आपके चॉइस पे है, आप कम डालें ज़्यादा डालें। के ऊपर हमने जो ऑनियन का सैलेड काट के रखा है उसको सजाते हैं। इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा carrot जो ग्रेट करके रखा है, बारीक चॉप करके रखा है। इसके ऊपर डालते हैं ग्रीन चटनी, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो रेड चटनी को टोमेटो केचप भी यूज़ कर सकते हैं। मेयोनीज डालते हैं। Finally fresh coriander. अब इसको करते हैं रोल। हम पहले इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे, उसके बाद में जाएगा second fold and this is third fold. मैं इसको सेट करने के लिए टूथपिक का यूज़ करूँगी, बाद में हम टूथपिक निकाल देंगे। मेरे पास रैप करने के लिए पेपर नैपकिन है, आप सिल्वर फॉइल अगर है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हमने ऐसे ट्रायंगल में फोल्ड किया है। बता दूंगी अभी सेट हो गया है हमारा रोल। ऊपर से थोड़ा सा डालते हैं चिकन, थोड़ा सा डालूंगी प्याज, ऊपर से carrot. बन गया हमारे चिकन रोल। इसी तरह आपको सारे बनाने हैं। बन गए हमारे chicken kathi roll. कैसी लगी मेरी ये रेसिपी? उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आती है तो फ्रेंड्स शेयर और लाइक करना ना भूलिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नए नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और रेसिपी के साथ में। Till then good bye friends and thanks for watching.